लाइक कर देना हाँ इस वीडियो को।
इस वीडियो को। फ्रेंड्स तो कैसे हैं आप लोग? तो गाइस फाइनली छः दिन के बाद मैं अपने चैनल पे आ रहा हूं और आप लोगों के सामने एक वीडियो ला रहा हूं। और सच बताओ तो मुझे बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है, यहाँ पे बहुत दर्द हो रहा है कि मेन चैनल पे वीडियोस नहीं आ पा रही। कभी भी मैं इतना ज़्यादा गैप नहीं करता बिना किसी कारण के, ठीक है। और वैसे तो करता ही नहीं हूँ यार, मजबूरी ये है कि एग्ज़ाम्स आ गए हैं, वो भी इलेवेंथ के मेन वाले फाइनल एग्ज़ाम, ठीक है। तो उसी की पूरी तैयारी करनी पड़ रही है और एग्ज़ाम के बीच में वीडियो लाना बहुत मुश्किल काम होता है। फिर भी मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो ले आया हूँ। सबसे बड़ी बात है कि इस वीडियो में देखो, ये वीडियो आती नहीं, ठीक है, एक बंदे के कारण ये वीडियो आई है। देखो मेरी मौसी का लड़का है छोटा सा, आपको दिख दिख जाएगा वीडियो के लास्ट में, ठीक है। तो वो आया है एक हफ्ते के लिए रहने के लिए, तो उसने सोचा भैया कुछ बना कर देंगे, तो मैं कहा चलो यार इसको कुछ बना कर देते हैं। और मैं सोचा अगर बना कर दे ही रहे हैं तो क्यों ना आप लोगों के साथ भी उस चीज़ को शेयर किया जाए और आप लोग भी इसे बना सकते हो। छोटे भाई बहन जो भी आपके घर में, वो इसे देख के बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे। और ये चीज़ है तो बच्चों के लिए, लेकिन बच्चों की चीज़ नहीं है, ठीक है। बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा आपको भी और बहुत ज़्यादा पावरफुल है। पावर का अंदाज़ा आप लोगों ने वीडियो की शुरुआत में इसकी स्पीड देख के ही लगा लिया होगा। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं यार, काफ़ी टाइम बाद वीडियो ला रहा हूँ, इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, पूरा ज़रूर देखना वीडियो को, ठीक है। असल हमारी वीडियो इतनी एक्सपेंसिव हो गई है कि काफ़ी टाइम बाद आती है, इसलिए पूरा ज़रूर देखना। और चैनल को सब्सक्राइब जिन लोगों ने नहीं किया, सब्सक्राइब करके घंटी बटन दबाकर ऑल पर सेट कर लो, जिससे मेरी हर वीडियो को देख पाओगे, ठीक है। इसलिए सब्सक्राइब करके घंटी बटन दबाकर ऑल पर सेट कर देना, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, प्लीज़ लाइक कर देना, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स फाइनली काफ़ी टाइम बाद अपने टेबल पे फिर से मैं आ चुका हूँ और इस प्रोजेक्ट को बनाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा और बहुत इंटरेस्टिंग सा प्रोजेक्ट भी होने वाला है, इसलिए वीडियो में पूरा बने रहना। गाइस यहाँ पे कुछ इन चीज़ों का हम यूज़ करने वाले हैं प्रोजेक्ट में। यहाँ पे हम दो इस तरह के मोटर यूज़ करेंगे जो कि नॉर्मल टॉय से आपको मिल जाएगा, ठीक है, और आप दुकान से भी ले सकते हो, काफ़ी ज़्यादा सस्ते में ही मिल जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक मोबाइल की बैटरी है, ठीक है, इसका यूज़ किया है मैंने इस प्रोजेक्ट में। और साथ ही एक स्विच, ये थोड़ा सा बड़ा है, इसे छोटा आप यूज़ कर सकते हो और हो सके तो हम भी इससे छोटा ही यूज़ कर लेंगे। यहाँ पे एक स्विच का यूज़ हमें करना है, किसी भी एक स्विच का। उसके बाद यहाँ पे दो टायर्स हैं, देख सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट कलर के, लेकिन कोई बात नहीं, हम इनका कलर चेंज कर लेंगे बाद में। और कुछ इस तरह से आपको कुछ इतने टायर्स वगैरह चाहिए। उसके बाद इसको बनाने के लिए यूज़ करेंगे यहाँ पे हम पी वी सी का, जो कि हमारा फेवरेट मटेरियल है। चलो बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसकी चैसी बना लेते हैं, ठीक है। तो उसे बनाने के लिए यहाँ पे सिंपल सा हम यूज़ करेंगे इस पी वी सी का, जैसे कि पहले ही बोला। साथ ही ये चीज़ का ध्यान रखेंगे कि यहाँ पे बैटरी जो है उसके साइज़ के हिसाब से हम चैसी को बनाएंगे। बैटरी यहाँ पे आपको ज़्यादा वजनदार नहीं रखनी, छोटी सी पतली सी बैटरी चल जाएगी यहाँ पे। और बहुत ही यूनिक सा हम बनाते हैं चैसी, जैसे आपने पिछली वीडियोज़ में देखा होगा तो आपको पता होगा। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। साइज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, उसी साइज़ का आपको भी बना लेना है।
गाइस यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह के दो पीसेस बना लिए हैं। आप यहाँ पे ध्यान से देखो किस तरह से मैंने बनाया है, ठीक है। और ये है नीचे का बेस, ठीक है। इसको इसके ऊपर इस तरह से चिपकाएंगे और फिर इसमें साइड में मोटर लगाएंगे, ठीक है। सब कुछ किस तरह से होगा वो आपके सामने होगा, आपको अपने आप समझ आ जाएगा। गाइस यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह का हो गया। अब साइड में हम दोनों मोटर्स को इस तरह से चिपका देंगे, ठीक है। और यहाँ पे ज़्यादा मजबूती के लिए एयर लाइट यूज़ कर सकते हो। मैं फेविक्विक का यूज़ करूँगा और साथ ही टेप का भी यूज़ करूँगा। तो गाइस यहाँ पे बेसिक स्ट्रक्चर बन के रेडी हो चुका है और ये बस आगे वाला टायर हम नीचे की साइड में लगाएंगे। आप चाहते हैं यहाँ पे एक बॉक्स टाइप का बना के इसमें लगा सकते हो, इससे कार का फ्रेम थोड़ा नीचे हो जाता है। तो हम इसे ऊपर करने के लिए इस तरह से नीचे लगाएंगे। तो गाइस इसमें बैटरी वगैरह फिट करेंगे और साथ ही ये स्विच लगाएंगे, ठीक है। और इसमें जो भी चीज़ें अगर और चीज़ें ऐड करना चाहते हैं, चार्जिंग वगैरह तो लगाएंगे सारा कुछ, वो भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो ये वाला पीछे वाला हिस्सा बन चुका है और आगे का इस तरह से कंप्लीट हो गया, ठीक है। कुछ इस तरह का डिज़ाइन मैंने रखा है और अब ये सारी चीज़ें जो है ये पीछे फिट हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है। स्विच जो भी आपको दिख रहा है, इंडिकेटर वगैरह सब कुछ इसमें यहाँ पे फिट होगा। उसके बाद बैटरी अंदर फिट करके इसको ऊपर से बंद कर देंगे, ठीक है। और फिर ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलो जल्दी से कर लेते हैं और फिर कनेक्शन वगैरह भी कर लेंगे। यहाँ पे बैटरी अंदर लग चुकी है, ठीक है। और कनेक्शन वगैरह सारा कंप्लीट हो गया आपके सामने पूरा का पूरा कनेक्शन, ठीक है। यहाँ पे मैंने टेप नहीं लगाया तो देख लो यहाँ पे पूरा आप देख सकते हो, बहुत ही ईजी कनेक्शन है। सीधा बैटरी से इसमें कर दिया, मोटर को दोनों को पैरेलल में कनेक्ट किया है, ठीक है, जो कि दोनों एक साथ चलने चाहिए इस तरह से आगे की साइड में, वो ध्यान रखना है। उसके बाद आपको बैटरी से कनेक्ट करते हुए इससे कनेक्ट कर देना है, ठीक है। एक डायोड बीच में लगा हुआ है। ये सारे कनेक्शन जो है बिल्कुल सिंपल है, ठीक है, कोई भी कर सकता है। उसके बाद चलो जल्दी से कनेक्शन करके टेप लगा देते हैं, ठीक है। और अब क्या करेंगे, इसको इसमें फिट करके ऊपर से कवर कर देंगे। तो गाइस फाइनली यहाँ पे हमारी जो कार है वो रेडी हो चुकी है, ठीक है। और डिज़ाइन इसका बहुत ही मस्त सा देने का ट्राई किया है, बहुत ज़्यादा पोर्टेबल है, छोटी सी है, ठीक है। और इसमें सारी तरह की सुविधा दे दी है, चार्जिंग वगैरह सब है, ठीक है। ये यहाँ पे स्विच है, अभी चार्ज करके भी आपको दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले इसमें एक प्यारा सा कलर कर देते हैं, ठीक है। वैसे तो ऐसे भी आप रख सकते हो, लेकिन कलर फिलहाल कर देते हैं। और अब इसको आपको टेस्ट भी करके दिखाऊंगा।
एक और चीज़ है जो कि आपको बाद में पता चलेगी, ठीक है। फिलहाल आप वेट करो, पहले इसमें कलर वगैरह कर लेते हैं। दो तरह के कॉम्बिनेशन यूज़ करूँगा, यहाँ टायर्स में ब्लैक कर देंगे, ठीक है, और जो ये हमारी पूरी बॉडी है इसमें रेड कर देंगे। तो चलो जल्दी से कर लेते हैं। फाइनली ये हमारा सेकेंड डे है और यहाँ पे देख सकते हो कार हमारी रेडी हो चुकी है, कलर वगैरह कर दिया है, ठीक है। ब्लैक और रेड का कॉम्बिनेशन है, जो कि टायर मैंने ब्लैक रखे हैं, ठीक है। ये ऑलरेडी ब्लैक था, इसमें मैंने हल्का कलर कर दिया है और ये हमारी कार बन के रेडी हो चुकी है। यहाँ पे आप एक चीज़ देखोगे कि इसकी इंडिकेटर एल ई डी जल रही है। दिक्कत ये आ रही थी कि मेरे पास बड़ा वाला डायोड था नहीं, ठीक है, छोटे छोटे डायोड थे जो कि बहुत ज़्यादा हीट हो गए, तुरंत ही ख़राब हो रहे थे, तो मैंने डायोड लगाया ही नहीं। इससे बस होगा क्या ना कि हमारी ये एल ई डी हमेशा जलती रहेगी, पावर हल्की फुल्की कंज्यूम करेगी, सो जल्दी ख़त्म तो होती नहीं है। लेकिन चलो आपको वो सब बता रहे क्या करेंगे, आप डायोड लगा लेना, सीधी सी बात है। अब चलो इसकी टेस्टिंग करते हैं, साथ ही इसकी चार्जिंग टेस्ट करके दिखाता हूँ और काफ़ी अच्छा खासा बैकअप भी आपको दे देगी और स्पीड तो बहुत कमाल की मिलेगी और बहुत ज़्यादा एंजॉय भी कर सकते हैं इससे। चलिए जल्दी से करते हैं, इसको चलाते हैं। इसमें कोई डायोड नहीं है तो इसमें सीधा लगाते ही चार्जर तक डायरेक्ट पावर चली जाएगी और चार्जर यहाँ पे हमारा जलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। इसलिए हम डायोड लगाते हैं। देखो चार्जर जल चुका है और अब मैं बटन यहाँ से जैसे दबाऊंगा ये यहाँ पे चार्ज होना शुरू हो जाएगा। इंडिकेटर तो वैसे भी जलता रहेगा क्योंकि डायोड नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे काफ़ी अच्छी स्पीड इसकी होने वाली है। चलो अब जल्दी से इसको टेस्ट करते हैं। तो गाइस फाइनली आ गए हैं बाहर, चलो इसको टेस्ट करते हैं, ठीक है। एक और बात जो कि आपको ट्विस्ट दिखाना था कि ये आगे नहीं चलती है, ठीक है। मतलब आगे अगर आपको लग रहा होगा ना कि आगे वाला साइड ये है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस तरह से चलने में इसको प्रॉब्लम आती है, चाहे तो आप खुद ट्राई कर लेना, ठीक है। तो मैं इसे इस तरफ से चलाऊंगा, इस तरफ से ज़्यादा अच्छी चलती है, ठीक है। और इस तरफ से चलाओगे ना तो थोड़े थोड़ी देर में ये अपने आप इधर उधर मोड़ काट लेगी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा तेज़ चलती है, मेन बात ये है। तो चलो चला कर देखते हैं, आप ध्यान से देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे इसको स्टार्ट किया और अब देखो, और गाइस यहाँ पे आपको बता दूँ, यहाँ पे जगह थोड़ी सी छोटी पड़ रही है इसके लिए, अगर आप इसे बड़ी सी जगह पे रख देते हो ना, और यहाँ पे देखो पूरे मिट्टी वाली जगह है, फिर भी इसकी रफ्तार देखो आप लोग, ठीक है। इससे तो आपको पता चलेगा कि क्या रफ्तार इसकी है, ठीक है। आपको और दिखा दूँ, तो गाइस फाइनली आपको टेस्ट करके दिखा दिया और अब आपको दिखा भी देते हैं कि ये कार किसके लिए थी।
हेलो दोस्तों, चैनल को लाइक कर देना।
अभी रुक जा, अभी रुक जा। तो सबसे पहले देखो, इसी के लिए मैं ये बना रहा था, ठीक है, क्योंकि ये हमारे घर आया वीकेंड पे, थोड़ी एक मतलब एक हफ्ते के लिए आया था घूमने के लिए। सोचा इसने भैया कुछ बना कर देने वाले हैं, तो मैं कहा चलो इसको एक कार बना कर देते हैं मस्त सी, ठीक है। और मज़ा आया इसको चलाने में, और ये इसको संभाल के रखेगा ना।
हाँ हाँ।
तो चलो आप सब्सक्राइब और लाइक करने बोलना
हेलो दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना हाँ इस वीडियो को।
इस वीडियो को। हो सके तो अगर अच्छे व्यूज़ आएंगे तो वन थाउजेंड लाइक, नहीं तो पाँच सौ काफ़ी रहेगा, ठीक है। अगर अच्छे व्यूज़ नहीं आए तो, अगर आ गए तो वन थाउजेंड कर देना। चलो आज की वीडियो में इतना ही यार, एग्जाम्स के बीच में वीडियो बना रहा हूँ इसलिए यार लाइक ज़रूर कर दिया करो। और अब अगली वीडियो दो या तीन दिन में आ जाएगी, क्योंकि मेरे को एग्ज़ाम में थोड़ा सा मतलब छुट्टी मिल रही है बीच में, और आपके लिए उसमें वीडियो ज़रूर आएगी। तो चलो जल्दी से वीडियो को एंड करते हैं। आज की वीडियो में इतनी, तब तक के लिए गुड बाय।